लोग अपने मतदान के प्रति कितना जागरूक हैं इसका मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। खासकर जो महिलाएं हैं वो काफ़ी जागरूक हैं। आज सुबह से ही जो मतदान की जो प्रक्रिया चल रही थी उसमें कई महिलाएं हैं जो कि सुबह के समय ही बूथों पर आ गई थी अपने मत का प्रयोग करने के लिए। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं, हमारे साथ सोनी है, सोनी का विवाह होना है और आज जो कार्यक्रम होता है वैवाहिक कार्यक्रम, उसके अंतर्गत आज मरवा मटकोरवा है और वैसे में मरवा मटकोरवा को पहले प्राथमिकता न देते हुए सोनी वोट करने पहुंची हैं और शायद यही कारण है कि पचपन फीसदी से ज़्यादा जो है वो मतदान हुआ है पूरे पलामू लोकसभा की बात करें तो। तो ये गढ़वा की रहने वाली हैं, हम इनसे बात करते हैं कि आपका आज मतलब शादी होने वाला है।
जी हाँ, आज मेरा शादी होने वाला है, आज मंडप है, पर आज वोटिंग भी था, घर के लोग निकलने भी नहीं दे रहे थे कि नहीं नहीं जाना है वोटिंग करने, ऐसा नहीं होता है, नहीं जाया जाता है लड़कियों को बाहर।
हम्म।
फिर भी जो मेरा अधिकार है, जो मेरा कर्तव्य है, उसे हम पूरा करने के लिए, अपने देश के लिए, अपने देश की सुरक्षा के लिए, अपने सेनाओं के लिए, ताकि भारत देश के सारे नागरिक सुरक्षित रहे, इसलिए हम अपना वोटिंग करने यहाँ पे आए, ताकि हम सही और अच्छा नेता चुन सके, ताकि देश के सारे नागरिक सुरक्षित रहे, खुश रहे, सुखी रहे, संपन्न रहे, हर चीज़ से भरा पूरा रहे, ताकि कभी किसी गरीब, किसी को भी किसी चीज़ के लिए भी कष्ट न हो, यहाँ पे गरीबी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाए।
सोनी जैसी महिलाएं जो हैं वो उदाहरण है, जिस तरह से आज इन्होंने किया समाज के लिए एक उदाहरण है। कितना गर्व महसूस होता है आप इनके परिवार से हैं कि आज इनका वैवाहिक कार्यक्रम था, उस दौरान ये वोट करने आई पहले?
बहुत ज़्यादा गर्व होता है कि वो सारे चीज़ों को छोड़ के मतदान को अपना सबसे बड़ा महत्वपूर्ण समझे और वो अपना कर्तव्य पूरा करने आई सारे रीति रिवाजों को छोड़कर।
आप लोग खुद मतलब सिंदूर लगाई हुई हैं, मतलब किसी प्रोग्राम में, मतलब शादी का कार्यक्रम था उस दौरान जो महिलाएं जो श्रृंगार करती हैं उसमें है, तो कितना गर्व होता है इस तरह की जो महिलाएं हैं कि मतलब वोट को इतना महत्व देती हैं?
बहुत ज़्यादा गर्व होता है। हम महिलाएँ सबसे पहले तो पहले मतलब हम लोग जागरूक हो जाना ही सबसे बड़ी बात है कि महिलाएँ को जागरूक करना होता है। पहले लोग बोलते थे कि महिलाएँ चूका चूल्हा चौका तक ही सीमित रहती हैं, बाहर नहीं निकलती हैं। लेकिन अब वो ज़माना लद गया। अब हर क्षेत्र में महिलाएँ आगे आ रही हैं। तो हम लोग यही संकल्प लिए कि पहले मतदान करना है, उसके बाद चूल्हा चौका करना है। और आज हमारे घर में शादी समारोह था, मंडप था। ये मेरी ननद हैं, तो हमने कहा कि चलिए पहले मतदान कीजिए, उसके बाद मड़वा का कार्यक्रम होगा। तो हमारे घर में कुछ ऐसी भी महिलाएँ थे जो बाहर नहीं निकलने देना चाहती दुल, दुल्हन को लोग बोलते थे कि नहीं, लग्न का साड़ी जब पहन लेती है दुल्हन तो बाहर नहीं निकलती है,
ये सांस्कृतिक एक अवधारणा है कि दुल्हन को बाहर नहीं निकाल।
बाहर नहीं निकलना चाहिए। लेकिन आज युग बहुत आगे बढ़ चुका है, परिवर्तनशील हो गया है। पहले का युग और कुछ था, आज का कुछ और है। तो हमारी ननद भी इसमें इच्छा ज़ाहिर की कि नहीं, हम मतदान ज़रूर अपना करेंगे, अपना एक भी वोट बेकार नहीं जाने देंगे। और वो मतदान केंद्र पर आई हैं, हम लोग साथ में इनके आए हैं और अपने स्वेच्छा से वोट की और आने वाला अच्छा सरकार हो, अच्छा हमारे देश का भविष्य आगे ले जाए, हर नागरिक खुशहाल हो, हर महिलाएँ सुरक्षित हो, इसी को देखते हुए हम लोगों ने आज वोट किया।
तो पहले मतदान, उसके बाद चूल्हा चौका का काम। लेकिन जिस तरह से सोनी ने एक मिसाइल काम किया है कि पहले मतदान उसके बाद वैवाहिक जो मंडप का है वो कार्यक्रम, तो कहीं ना कहीं सोनी जैसी जो महिलाएँ हैं वो मिसाल है, खासकर उन लोगों के लिए जो कि वोट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि बिना वोट का इस्तेमाल किए एक मजबूत लोकतंत्र की कल्पना कर पाना शायद मुश्किल है। सहयोगी राजा के साथ सत्यव्रत किरण, गढ़वा।